बच्चे, आप लोगों के लिए Allrounders classes ने C P D one, C P D two और इंसेंटिव एग्जामिनेशंस के लिए भी अपनी क्लासेज स्टार्ट करने वाले हैं फर्स्ट जुलाई 2022 से। उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देना है बच्चे। इनरोलमेंट फीस Allrounders classes की 500 होती है, पर पेपर फी 5000। जैसे मान लो सी पी डी वन की मैं बात करूं तो इसमें दो पेपर होंगे सी वन और सी टू, तो सी वन का 5000 और सी टू का 5000, तो टोटल बन जाता है 10,000 ना, और 500 फी हमारी इनरोलमेंट की, तो टोटल बन जाता है 10,500 बच्चे, ठीक है। ये हमारी फीस होगी सी पी डी वन के लिए। इसी तरह सी पी डी टू के लिए भी सी थ्री पेपर और सी फोर पेपर, दो पेपर हो गए, 500 हमारा इनरोलमेंट, तो टोटल 10,500। इंसेंटिव एग्जामिनेशंस के लिए चार पेपर होते हैं, है ना, तो I E one two three four, तो इसमें से थ्री और फोर जो बच्चे नए जो एग्जाम देते हैं, दे के बने हुए हैं SAS का डबल ए ओ, तो उनका तो ये थ्री और फोर पेपर एग्जाम्प्ट होता है। सो जो बच्चों का एग्जाम्पशन है उनके लिए केवल दो ही पेपर पढ़ने होंगे, I one and I two, तो इसकी फीस भी वही सेम, एक पेपर का 5000 और इनरोलमेंट फीस 5000 प्लस दूसरा पेपर का 5000, तो 10,500। इसी तरह मान लो कोई I three भी पढ़ना चाहता है तो फिर उसका 5000 ऐड हो जाएगा, यानी टोटल 5500 हो जाता है। कोई आई फोर भी पढ़ना चाहता है तो मैक्सिमम हमारी लिमिट बच्चे फ़ी की यही होती है, इससे ज़्यादा हम फ़ी नहीं लेते हैं। तो किसी बच्चे को यदि चारों पेपर पढ़ना है इंसेंटिव वाला तो मैक्सिमम फीस 15,500, और नहीं तो ये सिंपल आपको मान लो किसी बच्चे का पहले से एक पेपर क्लियर है, दूसरा पेपर सिर्फ पढ़ना चाहता है, तो फी आपको क्लियर हो गई है ना, 500 इनरोलमेंट और पर पेपर फी 5000। किसी का एक ही पेपर बचा है तो 5500 हुआ, इस तरह है ना बच्चे, चाहे सी पी डी वन करता है या सी पी डी टू करता है या आई करता है, ठीक है बच्चे। तो फीस, चूँकि ये फीस के बेस्ड पर ही क्लासेस होती हैं और जो भी कंडीशंस होते हैं क्लासेस की, फीस में कोई कमी नहीं है। और एक फ़ाइन ज़रूर सिस्टम है, यदि आप सिक्सटी तीन एग्ज़ाम या तीन टेस्ट कह लो, जब भी आपको पढ़ाया जाता है उसके बाद टेस्ट लिया जाता है, और टेस्ट तीन टेस्ट में लगातार तीन टेस्ट में यदि 60 से कम नंबर आ रहे हो तो फिर फ़ाइन लगता है, और फ़ाइन लगता है 500 रुपया, ठीक है बच्चे। तो ये एडिशनल हो जाता है। तो आप सोचेंगे कि सर आप फाइन भी लेते हैं, फीस भी बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए हमने बच्चे बताया है कि आपको इस क्लासेस के कंडीशंस, टर्म्स एंड कंडीशंस यदि फुलफिल करते हैं या एग्री है तो ही आप इसको ज्वाइन करिए, अन्यथा कोई आपके ऊपर प्रेशर नहीं है। और मैं एक सजेशन ऐसे भी देना चाहता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि Allrounders classes को ज्वाइन करके ही आप सारे एग्जाम्स क्लियर करते हैं, आप अपने आप भी पढ़ के सारे एग्जाम्स क्लियर कर देते हैं, क्योंकि बहुत कम बच्चे Allrounders classes को ज्वाइन करते हैं और बहुत सारे लोग बिना क्लास ज्वाइन किए भी पास कर जाते हैं। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप फ्रीडम है, आप अपने से तैयारी कर सकते हैं, तो self study is the best study. ये उन लोगों के लिए है जिनको, अ, पास करने में क्लासेस दिक्कत हो रही है, या जो चाहते हैं कि एक रेगुलर मोटिवेशन मिलता रहे, रेगुलर उनके पीछे, अ, कोई गाइड या कोच उनको इंस्पायर करता रहे और वो आगे बढ़ते रहें, तो वो उन बच्चों के लिए ही ये क्लासेस है। तो उन बच्चों के लिए फीस दे के ही ये क्लास करने का प्रोविज़न है बच्चे, ठीक है। और एग्ज़ाम, ये जो हम एग्ज़ाम, अ, क्लास करा रहे हैं, इसका शेड्यूल नवंबर 2022 में एग्ज़ाम हो सकता है, क्योंकि एग्जामिनेशन टू 2022 का हम क्लास कराने का प्लान किए हुए हैं बच्चे, ठीक है। ये क्लास कैसे होंगी, ये टू टू थ्री मंथ्स में और फर्स्ट जुलाई से इसका, अ, इस ब्रोशर में लिखा हुआ है। आप अपना ब्रोशर मंगा सकते हैं कि सर हमें डिटेल में जानना है आपके क्लासेस के बारे में, तो ब्रोशर मंगाने के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर नोट कर लीजिए। हालाँकि व्हाट्सअप नंबर आपको सारे हमारे ब्रोशर्स पे भी लिखा रहता है, ये नंबर है seven double zero nine nine two six zero five five, है ना बच्चे। तो इसको मंगा के आप एक बार हमारे टर्म्स एंड कंडीशंस को देख सकते हैं। यदि आपको अच्छा लगता है क्लासेस, अ, करना चाहते हैं तो क्लास कर सकते हैं बच्चे, ठीक है। ये हमारे कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पे आप इसी ब्रोशर्स को मंगवा के एक बार डिटेल में माइन्यूटली पढ़ सकते हैं बच्चे, ठीक है। जो मैंने बताया शॉर्टकट में वही सारी बातें इसमें लिखी गई हैं। हमारी क्लासेस, अ, लाइव क्लासेस होंगी और उसको रिकॉर्ड ऑलराउंडर ही करते हैं, फिर वो रिकॉर्डेड क्लास भी बच्चों को मिलती है और वो सिर्फ एग्जामिनेशन तक ही वैलिड रहती है। जो ही आप एग्ज़ाम देंगे उसके बाद वो वीडियोस, वो सारे टेस्ट सीरीज वगैरह सब कुछ डिलीट हो जाता है। आप उसको आगे के लिए प्रिजर्व नहीं कर सकते हैं या किसी दूसरे कैंडिडेट के साथ शेयर नहीं कर सकते। इसमें सारी चीज़ें हमने लिखा हुआ है, जो कुछ भी राइट है वो Allrounders के पास है, किसी को शेयर करना या किसी से आ, उसको फ्री में देना ये अलाउड नहीं है बच्चे, ठीक है। और चूँकि आप सर्विस करने वाले ही कैंडिडेट्स हैं तो ये नहीं भूलना चाहिए कि जो कुछ भी मटेरियल्स या टेस्ट या जो कुछ भी हमें लेना है वो पे करके ही लेना है। और जो हमारी फ़ीस जो आपको ऊपर बताया हूँ, जब आप उसको देते हैं तो उसमें सारा कुछ इंक्लूड रहता है, स्टडी मटेरियल भी मिलता है, वीडियो टेस्ट सीरीज भी मिलती है और आ, सारा कुछ आपको उसी में इंक्लूड है। उसके अलावा कुछ आपको फीस अलग से नहीं देना है, ठीक है ना बच्चे।
एडमिशन प्रोसीजर क्या है कि इस ब्रोशर्स को बार बार पढ़ लें, यदि कहीं डाउट है तो पूछ लें। और फीस के लिए ये पहले हमने डिस्कस कर लिया। हमारा जो एक छोटा सा कंडीशन ये है कि बच्चे देखो, यदि कैंडिडेट्स की संख्या कम होगी, क्योंकि होती ही कम है, टेन कैंडिडेट से यदि कम होगी तो लाइव क्लासेस नहीं चल सकती हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस ही आपको मिलेंगी और उसके अनुसार ही आप क्लास कर सकते हैं। तो अभी किसी क्लास की रिकॉर्डिंग नहीं हुई है, ये क्लास पहली बार चलाई जा रही है, फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस होने वाली है। तो जो लाइव क्लास चलेगी उसी की रिकॉर्डिंग होती जाएगी और फिर उसके बाद ही रिकॉर्डिंग क्लासेस उन बच्चों को दिया जा सकता है जो बच्चे हमारे क्लास कर रहे हैं। थोड़ा सा टाइम आप लोगों को आकवर्ड लगेगा क्योंकि ऑलरेडी आपको पता होगा कि Allrounders classes SAS की क्लास चलाते हैं, तो SAS के सारे नाइन पीसीस की क्लास चलने के वजह से वो टाइम शेड्यूल बिल्कुल फिक्स्ड रहता है। Allrounders के टाइम शेड्यूल फिक्स्ड है, तो थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर इन बच्चों की होगी जो आई की एग्ज़ाम या CPD के एग्ज़ाम के लिए Allrounders classes में आना चाहते हैं। उनका शेड्यूल ऐसे होगा लाइव क्लासेस के लिए कि मॉर्निंग में सी वन के लिए, ये देखो ये लिखा है, फर्स्ट जुलाई से हमारी क्लास शुरू हो रही है। फर्स्ट जुलाई 2022 से 31 जुलाई 2022 तक एक महीने में हम सी वन पढ़ाएंगे। टाइमिंग होगी five A M to six A और क्लासेस फाइव डेज़ की होंगी, मंडे टू फ्राइडे। ठीक है बच्चे। इसी तरह सी टू फर्स्ट अगस्त से थर्टी फर्स्ट अगस्त के बीच में होगा और टाइमिंग यही और डेज होंगे मंडे टू फ्राइडे। ठीक है, और इनके सैटरडे संडे सैटरडे और संडे में टेस्ट होंगे जो भी पढ़ाया गया होगा बच्चे। ठीक है, ये है हमारा CPD वन के लिए। CPD टू के लिए वही सेम, ये क्लियर हो जाएगा सी वन सी टू, तो सी थ्री उसी ट्रैक पर आ जाएगा। फर्स्ट सितंबर से थर्टी सितंबर तक एक घंटे की क्लास डेली और एक महीने में सी थ्री कंप्लीट हो जाएगा। और सी फोर बच्चे, क्योंकि इनमें इनमें आप सोच रहे हो कि सर गैप क्यों है, क्योंकि ये सब बच्चे आपके एस एस क्लास के लिए सब फिक्स्ड हैं पहले से ये स्लॉट्स, तो उसको डिस्टर्ब नहीं किया जा सकता है, आपको ही एडजस्ट करना पड़ेगा। और मान लो आपसे टाइम एडजस्ट नहीं होता है तो फिर रिकॉर्डेड वीडियोस जो होंगी, जो ये क्लास चलेगी उसकी रिकॉर्डेड वीडियोस आपको सेम डे अपलोड हो जाएंगी। Allrounders का ऐप है, Allrounders ऐप है ना, या फिर Allrounders के ही कोई और प्रोविज़न होंगे जिसमें आप उनको देख सकते हैं अपने लैपटॉप पे या डेस्कटॉप पे। तो उसको सेम जो मॉर्निंग में रिकॉर्डिंग होगी उसको आप कभी भी किसी भी टाइम देख के सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। ठीक है बच्चे, तो सी थ्री और सी फोर, तो सी फोर के लिए हमारा सैटरडे और संडे को ही टाइम मिलेगा और उसके class six A M to eight A M होगी और वो फर्स्ट सितंबर से शुरू होगा सी फोर, और चूँकि सैटरडे संडे को ही कर रहे हैं इसलिए वो अक्टूबर तक चलेगा बच्चे, ठीक है, सैटरडे संडे में ही। तो ये देख लो, ये थोड़ा सा हैक्टिक ज़रूर है आप लोगों को, किसी बच्चे को हो सकता है सूट ना करे, तो इसके लिए वही ऑप्शन वही है, रिकॉर्डेड वीडियो जब क्लास हम चलाएंगे सुबह में तो उसको आप लोग देख के उससे अपना यूज कर सकते हैं, ठीक है। और लाइव क्लास चलाने के लिए हमें कम से कम टेन बच्चे का स्ट्रेंथ होना चाहिए, टेन कैंडिडेट्स होने चाहिए। इसके अलावा अब मैं ये सी पी डी वन और सी पी डी टू के बारे में बता दिया, तो अब हम इंसेंटिव के एग्ज़ाम के बारे में बता रहे हैं। इंसेंटिव एग्ज़ाम्स जो हमारा अकाउंट्स वालों का ही है। अभी हमारा जो आर ए होता है जो ऑडिट वालों का है, ये आई जो होता है वो अकाउंट्स वालों का है और आर ए है जो ऑडिट वालों का इंसेंटिव एग्जाम है। तो अभी आर ए का क्लास नहीं चल रहा है बच्चे इस बार, है ना, क्योंकि हमारा ये एक्सपेरिमेंटल क्लास है, पहली बार चल रहा है, तो अभी अकाउंट्स वालों से ही शुरुआत हो रही है। उसमें भी स्ट्रेंथ पे ही क्लास डिपेंड करेगी बच्चे, कम स्ट्रेंथ रहेगा तो फिर क्लास हो सकता है नहीं भी चले। तो इसलिए आप लोगों को इंटरेस्ट है तो अपने जो भी नोन हैं, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, उनको आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं कि Allrounders classes पहली बार ये क्लास चला रहे हैं, क्योंकि हमारे जो प्रीवियस कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने Allrounders classes किए हो, SAS के लिए जो किए थे, जो सक्सेसफुल कैंडिडेट्स हैं, वो उन्हीं लोगों के रिक्वेस्ट पे ये क्लास लॉन्च की जा रही है। तो आ, पहली बार है और आ, बच्चों तक इंफॉर्मेशन पहुंचे, इसलिए ये लोग इसमें आप लोगों के भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है या थोड़ा इनिशिएटिव ले सकते हैं कि आप लोगों का ग्रुप एक अच्छा तैयार हो जाए। और आई वालों को बता दें, I one, I two, I three और आई फोर, है ना, उनका चार पेपर होता है इंसेंटिव वालों का। तो एक महीने में दो पेपर उनका होगा, I one और आई फोर। ये कब से है I one और आई फोर? ये होगा फर्स्ट जुलाई से बच्चे, ठीक है। टाइमिंग का देख लो, ये होगा seven to eight A M में आई फोर, और I one होगा सैटरडे, ये मंडे टू फ्राइडे होगा बच्चे, ठीक है ना, ये लिखा हुआ है Monday to Friday I four, और सैटरडे संडे को होगा I one, ठीक है ना। हर सैटरडे संडे को ये होगा क्योंकि टाइम नहीं है बच्चे, थोड़ा सा एडजस्ट करना होगा। जो बच्चे नहीं कर पाएंगे वो रिकॉर्डेड वीडियो से करेंगे, ये ऑप्शन तो आपके पास हमेशा खुला रहेगा। और इसी तरह आई टू और I three अगले महीने में होगा। तो दो महीने के आसपास में हम सारे आई हो या सीपीडी हो, हम दो महीने के भीतर ख़त्म करा सकते हैं। और उसके बाद से आप लोगों का वीकली टेस्ट तो होगा ही होगा, साथ साथ ही होगा, जैसे जैसे कोर्स चलता है वैसे वैसे आपका वीकली टेस्ट चलता है। ज़रूरत पड़ेगी डेली टेस्ट की, कभी किसी किसी टॉपिक पे आवश्यकता हुई Allrounders को तो वो टेस्ट आपको कंडक्ट करा सकते हैं। डेली टेस्ट भी हो सकता है बच्चे, है ना, स्पेशली I three में डेली भी हो सकता है, या जैसे भी सिचुएशन अराइज होंगे, क्योंकि इसका डिस्क्रिशनरी पावर Allrounders के पास ही है। Allrounders कंसिडर करते हैं बच्चों का कैसे डेवलपमेंट होगा, कैसे ग्रूमिंग होगी, उसके अनुसार ही बच्चों को टाइम टू टाइम टेस्ट कराया जाएगा। तो ये डेली टेस्ट तो ऑप्शनल रहेगा, बट वीकली टेस्ट तो सबको देना ही है। ये भी ऑप्शनल नहीं है, मीन्स जब क्रिएट होगा तब। और उसके बाद से फर्स्ट नवंबर से चूँकि कोर्स यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, तो फर्स्ट नवंबर ऑनवर्ड जब तक एग्जाम नहीं हो रहा है आपका टेस्ट सीरीज चलेंगी। और फिर टेस्ट सीरीज मतलब कि वो जैसे भी चलेंगी, डे वाइज चलें या वीकली चलें या फोर्टनाइटली चलें या कैसे भी चलेंगे, वो उस समय डिसाइड होता रहेगा बच्चे, ठीक है ना, ताकि आपका एग्ज़ाम तक वो कंटिन्यूटी बनी रहे। जो कुछ भी आपने पढ़ा है वो एग्ज़ाम्स के लिए पढ़ा है, तो एग्ज़ाम से पहले यदि कोर्स ख़त्म हो जाता है तो आपका भूल ना जाए पढ़ा हुआ, इसलिए टेस्ट सीरीज़ कंटिन्यू रखा जाता है जब तक कि एग्ज़ाम नहीं हो जाता है। ओके बच्चे, तो इसके साथ ही हमारी शुभकामनाएं हैं। Allrounders क्लास में यदि आप पढ़ते हैं तो भी अच्छा, और नहीं पढ़ते हैं तो भी अच्छा। Allrounders किसी भी परिस्थिति में हर बच्चे से बहुत प्यार करते हैं, सबको शुभकामनाएं देते हैं। और अपने से भी, देखो इसको ऐसे लिखते हैं ना, कामनाएं, शुभकामनाएं हैं, तो आपको अपने से पढ़ना हो तो भी self study is the best study. आप कभी ऐसा ना सोचें कि सर मैं तो अपने से पढ़ूंगा, क्या मेरा क्लियर होगा कि नहीं होगा। बिल्कुल क्लियर होगा बच्चे। Allrounders कोई मैजिशियन नहीं है, जस्ट एक सपोर्ट करते हैं, जस्ट एक मोटिवेटर हैं और आपकी कंटिन्यूटी मेंटेन कराते हैं। बाकी ऐसी कोई चीज़ हिडन नहीं है जो सिर्फ Allrounders को ही पता है, आप लोगों को पता नहीं है। आप लोगों को हो सकता है Allrounders से ज़्यादा पता हो, क्योंकि डायरेक्ट आप लोग एग्जाम्स में बैठते हैं और Allrounders एग्जाम में नहीं बैठते हैं। Allrounders केवल जो कोर्स में दिया रहता है, जो सिलेबस प्रिस्क्राइब्ड है सीएजी द्वारा, तो उसी सिलेबस के बेस पर अपनी तैयारी करवाते हैं। तो ये सारी जो सिलेबस है आपके, इसी बेस पे तैयारी कराते हैं। तो ये नहीं है कि आप अपने से नहीं कर सकते हैं, आप बिल्कुल अपने से भी कर सकते हैं। और सेल्फ तैयारी is the self preparation is the best preparation. हमेशा मैं कहते आया हूँ, बच्चों को मोटिवेट करना, बच्चों को प्रमोट करना मेरा पहला फ़र्ज है, वही मैं फॉलो कराना चाहता हूँ बच्चे, ठीक है। कोई अपने Allrounders की बहुत ज़्यादा कमाई हो या Allrounders को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो पैसे का, इसलिए नहीं क्लासेस करा रहे हैं। आप बच्चों को मोटिवेशनल लेवल बढ़ा रहे हैं, इसलिए क्लासेस कराया जाता है। Classes no profit no loss पे हैं, इसलिए जो भी आपके फ़ी है वो बिल्कुल वेल डिसाइडेड है, उसमें बार्गेन करना या उसमें फिर कुछ डिस्काउंट हो जाए या कुछ पहले देंगे बाद में देंगे, ऐसे देंगे वैसे देंगे, ये सब नहीं करना बच्चे। जो Allrounders ने बताया है उसी के अनुसार आपकी क्लासेस चलेंगे।